नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज की जो बड़ी खबर आ रही है वो है गन्ने से। केंद्र सरकार ने हाल ही में गन्ने के लिए एफआरपी मूल्यों में आठ फीसदी यानी पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की है, जो किसानों के लिए सुखद समाचार हो सकता है। लेकिन इस बढ़ोतरी का फायदा प्रमुख गन्ना उत्पादक राज्यों में सीमित होने के कारण कुछ राज्यों के किसानों को नहीं मिलेगा। इसमें पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड शामिल हैं। इसकी मुख्य वजह इन राज्यों में स्टेट एडवाइजरी प्राइस सैप का नियम होना है, जो एफआरपी की कीमतों से काफी अधिक होता है। खबर में आगे बढ़े इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको इसी तरह की खबर मिलती रहे। खबर में आगे बढ़ते हैं, पूरी न्यूज़ के लिए हमारे साथ अंत तक बने रहे। गन्ने की उत्पादन में प्रमुख योगदान देने वाले पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के किसानों को इस बढ़ोतरी से सीधा फायदा नहीं होगा, क्योंकि इन राज्यों में सैप पहले ही एफआरपी की कीमतों से अधिक है। इससे यहाँ के किसानों को केंद्र सरकार द्वारा बढ़ाई गई कीमतों का लाभ नहीं होगा। एफआरपी की बढ़ोतरी से कुछ राज्यों में किसानों को अल्पकालिक राहत मिल सकती है, लेकिन गन्ना उद्योग के सामने आने वाली चुनौतियों का समाधान नहीं हो सकता है। तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र और बिहार जैसे राज्यों में गन्ना की कीमतों में बढ़ोतरी से किसानों को लाभ होगा, क्योंकि यहाँ राज्य सरकारों द्वारा एसएपी का कोई नियम नहीं है। इससे इन राज्यों के किसानों को बढ़ाई गई कीमतों से अधिक मुनाफा हो सकता है। इस बढ़ोतरी से गन्ना के किसानों को तो फायदा हो सकता है, लेकिन मिल मालिकों पर वित्तीय दबाव बढ़ने का खतरा है, क्योंकि इसके बावजूद चीनी उत्पादन में कमी होने का अनुमान है। चीनी मिल मालिकों को पहले से ही श्रम और ईंधन की महंगाई के कारण कई समस्याएं हैं और इस बढ़ोतरी से उनकी स्थिति और बदतर हो सकती है। आखिरकार इस बढ़ोतरी के परिणामस्वरूप कुछ क्षेत्रों में किसानों को सामान्य राहत प्रदान हो सकती है, लेकिन गन्ना उद्योग के सामने आने वाली चुनौतियों का समाधान करने में असमर्थ है। आज की खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और NewsMarkets24 देखते रहे।